क्या आपको पता है कि शाओंई ने जब इस लोगो को modify करवा कर यह लोगो बनवाया तो Xiaomi के 0.5 करोड रुपे कैसे लगे और क्या आपको पता है कि आइंस्टाइन ने ये फोटो क्यों खिचवाई थी अगर नहीं तो इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अगर आपको ये वीडियो इन्फोमेटिव लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना वर्ल्ड पूरेस्ट कंट्री यानि दुनिया की सबसे गरीब कंट्री है इस्ट अफ्रीका में मोजूद बुरूंडी ये कंट्री इतनी गरीब है कि यहां रहने वाले ओल्मोस्ट दो तिहाई बच्चे 5 साल से कम एज के माल नूट्रीशन है यानि भूके मर जाते है उनको धंग से खाने को नहीं मिलता ये कंट्री इतनी गरीब है कि यहां की 70% पोपुलेशन पोवर्टी में है इस देश का जीडिपी पर कैपिटा सिर्फ 270 डोलर है दुनिया में सबसे लोएस इंडिया का अराउंड 1900 डोलर है और ओन एवरेज डेवलेप्टिंग कंट्री इसका 5000 डोलर के आसपास होता है रीजन इसके पीछे कहीं है पहले कि ये एक लेंड लोग्ड कंट्री है ज्यादा रिसोर्सिज नहीं है पोपुलेशन बहुत ज्यादा है ओल्मोस्ट 12 मिलियन लोग रहते है यहां पर 90% से ज्यादा लोग सिर्फ एगरिकल्चर में एमपलोईड है और इसके अलावा ये कं रूपे क्यों खर्च देते हैं आये जानते हैं पिछले साल शाओमी ने अपने लोगों को चेंज किया था जिसमें डिजाइनर्स ने इस लोगों को ऐसा बनाया था एंड इसके बारे में शाओमी ने ट्वीट करते हुए बताया था कि उन्हें इस लोगों को बनाने में ती वोशल मीडिया पर ट्रोल करें और उसे बहुत सारी फ्री की पब्लिसिटी भी मिलें और बिल्कुल वैसा ही हुआ फेस्बुक इंस्टाग्राम और ट्वीटर पर लोगों ने शाओमी को बेवकुफ बता कर मीम शेयर करने लगें इस वज़ा से शाओमी की पब्लिसिटी थोड़ी नेगेटिव तो हुई पर हर कोई शाओमी के बारे में ही बात कर रहा था तो फिर आप बताओ कि बेवकुफ कौन हुआ आपने एलबर्ट आइंस्टाइन का ये फोटो तो देखा ही होगा इस फोटो में एलबर्ट आइंस्टाइन ने अपनी जीब बाहर निकाली हुई है लेकिन ये फोटो खीचा क्यों गया था क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है दरासल ये फोटो उनके बड़े का है उस दिन ये फोटो के लिए इसमाइल कर करके इतना ठक गए थे कि इरिटेट होकर इस फोटो में उन्होंने जीब बाहर निकाल दी और फोटोग्राफर ने उनकी ऐसे ही फोटो ले ली और ये फोटो आज के दिन में एलबर्ट आइंस्टैन की सबसे वाइरल फोटो उसमें से एक है